कंपनियां बड़े पैमाने पर विस्तार कर रही हैं और यहाँ पर भी एक बड़ा बूस्ट मिलता हुआ दिखाई देगा। तो ब्रॉडबैंड सर्विसेज पर एचएसबीसी ने एक रिपोर्ट भी निकाली है। ज़्यादा डिटेल्स के लिए हॉर्मास के पास चलते हैं। हॉर्मास, बताइए एचएसबीसी क्या कहता है और किस तरह की अटकलें बनी है, क्योंकि कल के बयान के बाद मार्केट भर में वो चर्चा हो रही है कि शायद एक और टैरिफ हाइक का इंतजार होना चाहिए।
ये हमारा और आपके लिए तो अच्छी खबर नहीं है कि अगर ऐसा कोई टैरिफ हाइक होगा या नहीं, मगर टेलीकॉम कंपनियों के लिए तो ये अच्छा होगा अगर कोई ऐसा टैरिफ हाइक आता है तो।
बिल्कुल नहीं।
और टेलीकॉम एक ऐसा सेक्टर रहा है जो पिछले तीन चार महीनों में काफ़ी फोकस में रहा है। तो एचएसबीसी ने आज सबसे पहले तो bharti airtel को अपग्रेड किया है, उनके रेटिंग जो है उसे होल्ड से बढ़ाकर खरीदारी की राय की है उन्होंने अपग्रेड करके, और उन्होंने लक्ष्य को उन्होंने बढ़ाया है तेरह सौ पच्चीस से बढ़ाकर उन्नीस सौ पचास का लक्ष्य कर दिया है bharti airtel पर एचएसबीसी ने। अब उनका ये कहना है कि वो उनकी जो एबिटा और ईपीएस है bharti airtel की वो 16 फीसदी और 78 फीसदी के कैगर से ग्रो कर सकती है एफ वाई चौबीस और एफ वाई सत्ताईस के बीच में। अब ये किस तरह से होगा? ये इसलिए होगा क्योंकि मोबाइल आरपू में बढ़ोतरी होगी, उस वजह से उनसे फ़ायदा होगा। सुनील भारती मित्तल काफ़ी दफ़ा ये कहते भी आ रहे हैं कि तीन सौ रुपये की आरपू होनी चाहिए सस्टेनेबल बेसिस पे, तो वो होगा। और एक ब्रॉडबैंड सब्सक्राइबर्स में जैसे आप कह रही थी, अगर वहाँ पर बढ़ोतरी होगी उससे उसे फ़ायदा होगा, उससे मार्जिन बढ़ेंगे और मार्जिन बढ़ेंगे तो उससे एबिटा और ईपीएस को फ़ायदा होगा। अब bharti airtel ने काफ़ी केपेक्स करा हुआ है, तो एचएसबीसी का मानना यह है कि केपेक्स में कमी आएगी जिसकी कारण फ्री कैश फ्लो में सुधार हो सकता है और उसकी वजह से नेट डेट टू एबिटा जो है वो 1.5x तक जाने की संभावना है। उस वजह से उन्होंने स्टॉक को अपग्रेड करा है। रिलायंस पर एचएसबीसी की अभी भी होल्ड की रेटिंग बरकरार है, तीन हज़ार दस रुपये का उनका लक्ष्य है, मगर उनका यह कहना है कि जो ब्रॉडबैंड अपॉर्चुनिटी है उसका फायदा उठाने के लिए जियो जो है वो सबसे बेहतर तरीके से प्लेस्ड है और उसका जियो को सबसे ज़्यादा फायदा हो सकता है। और ये ये भी कह रहे हैं कि जियो पैंतालीस फीसदी का मार्केट शेयर वित्त वर्ष तीस तक पैंतालीस फीसदी का मार्केट शेयर जियो का हो सकता है और अभी उनका मार्केट शेयर फिलहाल अट्ठाईस फीसदी का है, तो ये काफ़ी इजाफा हो सकता है जियो में। मगर वोडाफोन आइडिया पर अभी भी एचएसबीसी की रिड्यूस की रेटिंग बरकरार है, नौ रुपये का उनका, सात रुपये का उनका लक्ष्य है और रिड्यूस रेटिंग इनकी इस वजह से है क्योंकि इस स्तर पर भी उन्हें वोडाफोन आइडिया के वैल्यूएशन महंगे लगते हैं और जो उनका कर्ज है, जो बकाया है वो बहुत ज़्यादा है, उस वजह से उन्होंने अपनी रिड्यूस रेटिंग रखी हुई है। और उन्होंने ये भी कहा है कि अगर वो कर्ज ना चुका सके तो और ज़्यादा हिस्सा बिक्री यानी इक्विटी डाइल्यूशन की संभावना वोडाफोन आइडिया पर बढ़ जाती है, लिहाजा उन्होंने अपनी इस रिड्यूस रेटिंग को बरकरार रखा है सात रुपए के लक्ष्य के लिए। तो इस पूरी ब्रोकरेज कमेंट्री में bharti airtel को एक अपग्रेड मिला है, लेकिन जियो ब्रॉडबैंड की अपॉर्चुनिटी का फायदा उठाने के लिए सबसे बेहतर तरीके से प्लेस्ड है।
तो जियो इनफैक्ट सबसे बेहतर प्लेस्ड है, एचएसबीसी की राय आती हुई। ऑफ कोर्स bharti airtel पर भी 1950 का टारगेट आया। शुक्रिया हॉर्मास इस अपडेट के लिए। आ, अमर, अब समझने वाली बात यह है कि कितना ये पूरा प्ले स्टॉक में इस समय फैक्टर्ड इन है। bharti airtel का स्टॉक अगर आप गौर करें ईयर टू डेट एक अच्छे खासे एक्शन दिखा चुका है। आप रिलायंस के लिए वो नहीं कह सकते क्योंकि ये सारा बिजनेस साथ में जुड़ा हुआ है, ओ टू सी भी है, ऑयल एंड गैस भी है, रिटेल भी है। तो आई एम नॉट श्योर वो एस ओ टी पी वाई सिर्फ जियो किस तरह से परफॉर्म कर रहा है। लेकिन एक चीज़ ज़रूर हुई है, जियो ने अब तक का बहुत ही तगड़ा आरपू दिखाया इस क्वार्टर में। हम सब जानते हैं भारती का आरपू 200 के ऊपर है, 211 टू बी प्रिसाइज, और वोडाफोन के आरपू से कोई मतलब नहीं है क्योंकि वो कंपनी खुद ही क्राइसिस में है। तो अगर एक डिसीजन लेना हो कि आप टेलीकॉम में भारती पर बेट करें या फिर जियो पर बेट करें, जहां पर होपफुली वो वैल्यू अनलॉकिंग होती हुई दिखाई देगी और इस एंटिटी की लिस्टिंग होगी, ज़्यादा बेहतर और ज़्यादा रिवॉर्डिंग ट्रेड क्या रहेगा?
देखिए, यदि मैं टेलीकॉम के बारे में पहले बात करूं तो डेफिनेटली जियो और Bharti they are very well placed और जिस तरह की आरपू की भी बात हो रही है तो definitely we do we also expect that this ARPU is going to increase by maybe 15-20% over over a period of time. Having said that, उसका एक इमीडिएट एडवांटेज तो bharti airtel को मिलेगा। Jio is also very well placed as to capture the advantage. लेकिन मैं bharti airtel पे जो है वो निवेश करने की सलाह दूंगा। For the simple reason is कि Bharti Airtel has also been has seen many uh, ups and downs in this entire telecom uh, space, and it has been very consistent in performance. जैसे फॉर एग्जांपल आपने वोडाफोन आइडिया की बात की तो they are in very serious trouble in terms of the debt management and debt issue. तो bharti airtel को जरूर एज अ टेलीकॉम कंपनी के रूप में देखा जा सकता है। We have been bullish in Bharti Airtel for quite quite long and we continue to be bullish in this.